नमस्कार दोस्तो आज मैं आपको दुनिया की 5 सबसे खतरनाक जगों के बारे में बताने जा रहा हूँ जिनके बारे में जानकर आप इन जगे पर कभी भी तेरने की इम्मत नहीं कर पाऊगे क्योंकि जो भी इन जगों पर गया उनमें से कुछी लोग वापस लोट कर आ सके नील रिवर नील नदी के बारे में आप तो ये तो जानते ही होंगे कि ये दुनिया की सबसे लंबी नदी है लेकिन आपको ये नहीं पता होगा कि इस नदी में दुनिया के सबसे खतरनाक मगरमच रहते हैं जो अपने आपको इस नदी में छुपा कर अपने सिकार का इंतजार करते हैं हर साल सो से जादा लोगों पर ये मगरमच हमला कर देते हैं ये जगे सीसे के जैसे साफ पानी की वज़े से जानी जाती है जहां आप आराम से तेर सकते हो लेकिन इसकी सबसे डरा देने वाली बात ये है कि इसके नीचे काफी सारी गुफा और सुरंग मोजूद है जिसमें फसने का खत्रा अमेशा बना होता है अब तक इस जगे पर आठ लोगों ने अपनी जान गवा दी दोस्तों क्या आपको तेरना आता है कमेंट बॉक्स में ज़र बताएं अमेजोन में ना जाने के कई कारण हो सकते है क्योंकि यहां आपको एनाकोंडा मिल जाएंगे जो पानी के अंदर 10 मिनट तक रह सकते है यहां आपको पिरानाज मिल जाएगी जो आपके टुकडे कर सकती है यहां आपको इलेक्टरिक इल मिल जाएगी जो आपको 600 वोल्ट का जटका दे सकती है जो घर पर स्वीच बोर्ड से लगे जटके से 5 गुना जाता होता है और कई ऐसे कारण भी है जो आपको इसमें कदम रखने से रोक देंगे हाना कापी आई बीच हाना कापी आई बीच जोकी हवाई में मुझूद है जहां आप छुटिया मनाने नहीं जाना चाओगे क्योंकि ये जगे एक जाल है यहां पर सर्फिंग करने जाने वाले लोगों में से कुछी लोग बचकर आपाते हैं क्योंकि यहां का पानी इतना खतरनाक है जिसकी वज़े से अब तक यहां पर 80 लोगों ने अपनी जान गवा दी जिसके बारे में आपको यहां पर लगे साइन बोर्ड से पता चल जाएगा कीपू फॉल्स हवाई में मुझूद इस जगे पर कही लोग अचानक से डूप जाते हैं लेकिन किसी को भी यह नहीं पता आखीर ऐसा केसे हो रहा है क्योंकि यहां पर लोग आराम से तेरते रहते हैं लेकिन कुछी देर में वो अचानक से चीकने लगते हैं और पानी में डूप जाते हैं आज तक इन घटनाओं के पीछे का कारण नहीं पता चल सका कई लोग इसका कारण पानी में मौजूद कोई बुरी सकती को मानते हैं दोस्तों अगर इस वीडियो पर 8000 लाइक सो 500 कमेंड मिलते हैं तो मैं इस वीडियो का शेकिन पार जल्द लेकर आऊंगा वीडियो के नीचे एक लाल बटने उस पे क्लिक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए वीडियो देखने के लिए दन्यवाद प्ली सब्सक्राइब करना ना भूले